उसमें मैं संब्रिस नहीं था है क्योंकि मैं उसके बाद आया हूँ लेकिन मानी प्रधानमत्री जी जिस इच्छा सकती है संकन और देश को बचाने की तलफ्स के साथ आप हमारा मार्ग दर्शन कर रहें वो हमारी प्रेरणा है और उसी प्रेरणा से भरके हम भी मददेश में कोरोना बाइनस के संक्रमन को रोकने के लिए लडाई लड़ रहे हैं मददेश के वीच्छा सेहरों में निन्याद में 99 पाजिटिव पाए गए हैं बाकी जगे इस्तिती सामाले लेकिन इंदौर की हम लोग विशेश रूफ से चिंता कर रहे हैं घनी बस्तियों के 20 सक्री गलियों में या एक एक घरन कई लोग रहते हैं भाई ये संक्रमन फैल जया था लेकिन आप उसको रोकने के हर संभग उपाय कर रहे हैं बानी प्रधान उत्री जी हमने लगभग 31,000 लोगों को कोरिंटाइन में रखा है 16,000 लोगों की कोरिंटाइन की अब अधी पूरी हो गई है विशेश कर इन दौर में हमने होटल्स को मेरी गार्डन्स को कोरिंटाइन में बदल दिया है और जितने भी संपर्क्त लोग हैं परिवार के लोग हैं उन सब को वा रखने का हम काम कर रहे हैं चिंजिती रख्तियों की सर्विलेंस की भी हमने ठीक से व्यवस्था की है सर्विलेंस को प्रभावी बनाने के लिए उनकी लोकेशन और एड्रेस पबलिक डॉमेन में भी हमने डालने का काम किया है ताकि पब्लिक जान सके कि उनके घर के पास कोई रख्टी सर्विलेंस में है हमने जो मजदूर अलग अलग प्रांकों से विशेश के जिसकी चर्चा निक्रीश जी ने की थी दिल्ली से और बाकी जगे से अजानक आना प्रारण हो गए थे या था संभव हमने प्रयास किया कि तो वहीं रोके जाए लेकिन उनमें से कई बॉर्डर पर आ चुके थे तो उनका प्रापर मेडिकल चेक अप करके और अपने अपने गाओं में गाओं के बाहर भी सामदाय भवन पंचयाज भवन वहां को आईसोलेशन में रखने का काम किया वहां की आसाकारी करता की छेत्र से अभी तक ऐसा कोई पॉजिटिव केस नहीं विला है कोविड-19 के वाइरिस की टेस्टिंग की रवस्ता हमारे हम अब अब बते से पहले बहुत कम थी किवल एक लेव काम कर रही थी जिसमें साथ टेस्ट हो सकते थे उसको हमने बढ़ाय कर चाह सो अस्टी तक हम हम ले गए एक लेव और हम जल्दी तैयार कर रहे हैं ICMR के सहोग से और उसके बाद हमारा 1000 टेस्टिंग के हमारी चुमता हो जाएगी इन दौर में जो अचानक पॉजिटिव केस आए हैं सांग में उसका कारण भी हमारी टेस्टिंग गवस्ता का बहता होना है हमने गापक पर सेंपल लिये हैं और उसकी आधार पर पॉजिटिव आना कोई खराब बात नहीं अगर कहीं है तो उनको खोजना और उनके उफ्चार की बेहतर व्यवस्ता करना वही इस महामाली को रोक सकता है हमने मद्व देजिसेस के अब इंदौर और भोपाल में हमने डेडिकेटे हास्पिटेल जा सारी सुविदा हैं वहीं दूसरे कोविट नाइन टीन जैसे कुछ अलग अगर होते हैं तो उसके लिए हमने एक अलग अस्पताल किया है कव्गी उनको कोविट नाइन टीन के पोजिटिव के साथ रखना कुछ तरह ही होगा भोपाल में भी भी नी फैला वहां भी हम डेडिकेटेड अस्पताल की जबस्ता कर रहे हैं ताकि भगवान ना करें अगर यह संकत बढ़ ले तो हमको कोई दिक्कत ना आए हमने लगत तीन हजार गैंड आइसलेशन बैट यह सुरक्षित किये हैं अभी तो बैंटिलेटर की परियाब की ज जरूरी है उसले मदबतेश का हमने प्यास किया और मुझे बताती है कि डियाइड यो ने कि लेव ने हम जो हम लोगों ने सेंपिल भेजे थे उसको पास कर दिया है अभी दोहजार पीपी गिडिस हम मदबतेश में बना रहे हैं लेकिन कल से छंदा बर के चार हजार हो या सफाई कर्मी दिरोराथ इसकाम में लगे हुए हैं उसके लिए दोनों को मापदंड हमने अलग लग रखें डाप्टर्स, पेरिमर्ट, मेडिकल स्टाफ जो सीधे मरीज के संबच में आते हैं उनके मापदंड अलग है पीपी किट के और जो हमारे पुलिस के जबान या एक प्रियोग और किया है अगर अच्छा साफ गमचा है और उसको ठीफोल्ड करे ठीक से नाक और मों पे बांध ले तो वो भी मास्क का काम करता है और गाओं में इसका बड़ी संख्या में लोग प्रियोग कर रहे हैं तो कि गाओं गाम उतने मास्क लोग खरीद भी नहीं पाते और उपलब भिदा में भी दिक्कात आती है इतलिए उससे हम मास्क का काम ले रहे हैं मानी प्रधानमंत्र जी आयुस की दवा जो आपने कहा हम छे लाग परिवारों तक हम पहुंचा चुके हैं होमियोपैथी की दवा भी सारे सत्रा लाग व्यक्तियों को दे चुके हैं उनको बीमारी का सामना ना करना पड़े लाग डाउन को हम पूरी सक्ति के साथ लागू करने के फ्यास करना है कुछ जगे जहां आवसक है वहां ड्रॉन जैसे साधरों का भी हम उप्योग कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग के पालन में भी कोई कमी ना रहे हमारी करना यह थी कि लाग डाउन के कारण अत्यावस सक्वस्तों की कोई कमी नहां आये और इसलिए मुक्कमंतरी की बनने के बाद मैंने यह निर्देश दिये कि जरूरी चीज़ों की ट्रक्स रोके नहीं जाएंगे दवाओं की आपूरती के बारे में आपने जिंदा प्रिकट की थी मदब देश में जिसे इसके इंदोर पीठंपुर दवाईयों के दिर्माण के हब हैं पहले वह दवाईयों के दिर्माण बंद हो गया था लेकिन अब हम जो उनकी छंकता है उससे पचाश प्रिसस तक वो दवाईयां बना पा रहे उसमें कोई दिक्कत ना आये इस ब से इसके अधर आपकर करने का प्यास कर रहे हैं इस्टेट का कॉल सेंटर प्रस जिले का कॉल सेंटर इन दोनों को भी new time कि आ है और इस्टेट के कॉल सेंटर में अलगत साथ हजार फोण आते हैं उनमें से 15,000 बीमारीजस संब्दिस होते हैं और एक दिन में सारे साथ से 8,000 का जवाब देपाते हैं जो रह जाते हैं उसका जवाब हम दूसरे दिन देने का प्यास करते हैं और उन कॉल सेंटर्स में केवल कौन सुनने वाले नहीं है हमने डॉक्टर्स की टीम भी बिठा रखी है जो जरूरत पढ़ने पर उनको सराह देती है कि आप ये दबाई ले सकते हैं एक प्रकास से टेली मेडिसन की विवस्था भी हमने कॉल सेंटर के माध्यों से करने का प्यास किया है भोजन जैसी चीजों की कोई कमी मदब पेस में नहीं है फूट पैकेट्स ग्रामी छेत्रों में भी और सहरी छेत्रों में परियाप्त बट रहे हैं आपके निर्देशों के अनुसार जो आपने विवस्था की है हमने लगबख संतान भी 97.5 लेक्स परिवारों को तीन मईने का रासन पहले ही पहुंचा दिया है निसुन की जिस्ते उनको कोई दिक्कत ना हो जो गरीब कल्यांट बेकेज बानी प्रुधानमत्री जी आपने स्वड़ब्य दिया है उसका बहुत सकारात्मत असर गया है और उसके बारे में भी हमने नीचे तक एजूगेट किया है बेंक को संबब्ब विवागों को हमने तायब करके ऐसी ब्योंस्ता की है कि बिना किसी भीण के उन पैसों को निकालने की रवस्ता कर सकें, मद्धपुदेश से भी हमने कौसिस की है, कुछ-कुछ जो और आवसक सुधाय हैं, वो हम अपने जनता को दे पाएं, किसानों की एक जितना मद्पेश में कटाई का काम लगबग पूरा हो गया, और वो भी जैसे आपके निर्दे अभी हमने 15 तारीक तक उसको रोका हुआ है, उसके बाद से जैसी परिस्तिती बने की, उसके हिसाब से हम फैस्ता करेंगे, लेकिन किसानों को भी धहरी रहे, कोई दिक्कत ना आए, इस बात का हम प्रयास करेंगे, हमने सभी स्यमसेवी संस्था हैं, जन्प्रतिदी हर जिल जिरंतर संबाद, वीडियो कॉंसेंसिंग के माध्यं से और अन्यमाध्यमों से उनसे होता रहता है, एनसेस, एनसीसी, एनजियो, हमारे हैं एक और एनक्यो है, जन अभियान परिशत, वो भी कुछ दिनों से डिफंक पड़ी हुई थी, लेकिन गाओं गाओं में, उनका ने उस नेटवर्क के माध्यम से स्यम्सेवियों का एक भग मजबूत तंतर खाड़ा कर लेंगे, जो संकट के समय, उनको मिनिमम ट्रैनिंग जो आवस्था के हो देंगे, संकट के समय ये नेटवर्क हमारा काम आएगा, 26,000 विदेशी, विदेशों से विदेशी नहीं, विदे पिये गए थे, उन में से जादातर दिल्ली में है, 82 लगबख दिल्ली में है, वहां से आये नहीं थे, बाकि हमने सब को खोजी लिया, और खोजने के बाद आईसोलेशन मिले गए, इसके अतरिक बदेशी विदेशी जमाते हैं, अलग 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 देशी, 57, 57 लोग और थे जिसकी जानकारी आप 53 सरकार तो प्राप तुई थी, और उनके अलगा 36 पारणरों हमने और ढूड़े, जो अलग अलग स्थानों में थे, उनको भी कोरेंटाइन में हम ले गए हैं, जो टूरिस्ट वीजा के नाम पर आये थे, उनके पासपोर्ट हम लोगों ने, जब्द क कर दिये हैं, और आगे जो आवस्तक कारवाई होगी, अभी तो पोरेंट टाइम में ले गए, हम लोग करेंगे, इंदोर मैंने ज़ूर प्रारणों में ही कहा, कि थोड़ा सिंदा का विस्ता है, लेकिन मेरा पुरा विस्वास है, कि इंदोर की जनका के सहयोग से, आपके मा पालेंगे, मानी प्रदानमंत्री जी, जब भी अबसर आया, मैंने आपको फोन किया, और आप से मारी बड़ी ताकत है, कि देश के प्रदानमंत्री एक बार काल करने पर ततकाल उपलब्ध हो जाए, वो हमारे होसले और हिम्मत को बढ़ाता है, मैं मानता हूं कि संकर थोड पाल आएंगे, जो दिसानल देश भारत सरकार के, ग्रह मंत्रा लेके, आपके मंगी बात के हो, या देश को संभो धन के मातन से हो, उनका ततकाल पालन हम लोग सुनिश्चित करते हैं, और मेरा विस्वास है कि आपके नेतरप मैं ये लगाई हों जीतेंगे, बहुत बहुत आभाई टाएंगे